हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज हम बहुत ही ज़्यादा हेल्दी दो तरीके का ऐसा नाश्ता बनाएंगे जिसमें बहुत ही कम तेल का इस्तेमाल होगा, बहुत ही ज़्यादा चटपटा और मज़ेदार भी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें कढ़ाई में लेना है पानी, क्योंकि पानी को हमें गर्म करना है, इससे नाश्ता फटाफट बनेगा। अब दोस्तों इसमें 1 कप दलिया डालना है। दलिया मतलब सेहत का खजाना, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, फाइबर होता है। साथ ही दोस्तों 1 कप डालेंगे सूजी। तो दोस्तों सूजी तो डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं रोज़ के आहार में, क्योंकि ये काफ़ी हल्का होता है। अब डालेंगे इसमें मूंगफली लगभग 1/3 कप। दोस्तों मूंगफली मतलब देसी बादाम, क्योंकि इसमें जिंक, आयरन, कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारे हेल्थ के लिए, हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है। साथ ही स्किन भी चमकदार बनती है। अब इसमें डालेंगे हम 2 हरी मिर्च, 2 सूखी लाल मिर्च डालेंगे, करी पत्ता डालेंगे 8 से 10 पत्ते, यह हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है दोस्तों। साथ ही डालेंगे हम इसमें एक टुकड़ा अदरक का। इसे हमें एक बॉयल आने तक गर्म करना है और गैस की फ्लेम बंद करके इसे ठंडा होने देना है। जब तक ये ठंडा होगा हम तब तक चटनी बनाते हैं। तो दोस्तों चटनी बनाने के लिए मैंने लिया है 1/4 कप सफ़ेद तिल। ये कितनी ज़्यादा हेल्दी है आप सभी को पता है। साथ ही डालेंगे इसमें हम 1/4 कप फुटाना, जिसे हम चना दलिया कहते हैं। अब डालेंगे 2 हरी मिर्च। साथ ही दोस्तों इसमें डालेंगे हम लगभग 1 मुट्ठी हरा धनिया, 4 से 5 कलियां लहसुन की डालेंगे। आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। और एक छोटा टुकड़ा अदरक का डालेंगे, थोड़ा सा दही डालेंगे। आप इसकी जगह नींबू का रस भी ले सकते हैं और इसे पीस लेना है। दोस्तों इस चटनी को हम ट्रांसफ़र करेंगे एक बोल में और इसमें थोड़ा सा पानी भी डालेंगे, क्योंकि चटनी काफ़ी थिक थी। और अब इसके लिए तड़का तैयार करेंगे। तो तड़का पैन में 1 चम्मच तेल लेना है, इसमें डालेंगे थोड़ी सी राई, साथ ही इसमें डालेंगे 2 सूखी लाल मिर्च, चटनी को थोड़ा चटपटा बनाने के लिए। और साथ ही डालेंगे इसमें 7 से 8 पत्ते करी लीव्स के, जिसे हम कड़ी पत्ता कहते हैं। गैस के फ्लेम बंद करके इस तड़के को डालना है चटनी के ऊपर और ये हमारी टेस्टी और हेल्दी चटनी बनकर तैयार हो चुकी है, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है और बिना कोकोनट, बिना मूंगफली की ये चटनी बन चुकी है दोस्तों। चलिए अब बनाते हैं हम नाश्ता। तो सारी चीज़ें अब ठंडी हो चुकी है और दलिया भी फूल चुका है, सूजी भी भीग चुकी है। और दोस्तों जो मूंगफली है भीग चुके हैं। भीगे हुए मूंगफली हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हमें पीसना है। दोस्तों आप देख सकते हैं सारी चीज़ें भीग जाने की वजह से इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं है, ड्राई है। तो पीसने के लिए हम इसमें थोड़ा सा दही डालेंगे। मैंने आधा कप दही लिया है इस सारे बैटर को, मतलब सारी चीज़ को पीसने के लिए, लेकिन साथ ही साथ थोड़ा सा पानी भी डाला है। अगर आपके बैटर में या सारी चीज़ों में पानी हो तो आपको दूसरा पानी नहीं डालना है।
और दोस्तों हमने देखिए कितना गाढ़ा बैटर पीसा है। नाश्ते के लिए आपको गाढ़ा बैटर ही लगेगा। अब दोस्तों हम इसमें डालेंगे नमक हमारे स्वाद अनुसार और डालेंगे इसमें आधा चम्मच baking soda और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा नाश्ते का बैटर बन चुका है। और चलिए अब लेते हैं तवा। तो अच्छे कंपनी का तवा लीजिए ताकि नाश्ता अच्छे से बन जाएगा। थोड़ा सा उसमें देसी घी डालेंगे और ये जो हमारा नाश्ते का बैटर है वो हमें बड़ा चम्मच भरकर डालना है और हल्का सा फैलाना है। अब दोस्तों इसके ऊपर हमें सब्जियां डालनी है। तो मैंने यहाँ पर प्याज, शिमला मिर्च, स्वीट कॉर्न, हरी मिर्च, हरी धनिया, ये सारी चीज़ें डाली है। वैसे आपके पास जो सब्जियां हो आप ले सकते हैं। तो दोस्तों देखा ना आपने कि हमने कितना टेस्टी और healthy nashta बना लिया है, वो भी बहुत ही कम तेल में। मतलब ये फुल कॉम्बो है आपकी हेल्थ के लिए, जिसमें भरपूर मात्रा में आपको सारी चीज़ें मिलेगी, जिसमें है प्रोटीन, फाइबर, कार्बोहाइड्रेट्स, साथ ही हमने बहुत सारी सब्जियां भी ली है और चटनी भी इतनी हेल्दी बनाई है। तो दोस्तों 2 से 3 मिनट ढककर पकाने के बाद हमने इसे टर्न कर दिया है और दूसरे साइड में हमने अच्छे से सेक लिया है। तो दोस्तों थोड़ा सा घी लगाकर सेकने से ये नाश्ता बहुत टेस्टी बनता है क्योंकि सब्जियां फ्राई हो जाती है। तो ये पहला नाश्ता तो बन चुका है। अब हम बताते हैं दूसरा नाश्ता। तो तवे को हमें पहले थोड़ा सा पोंछ लेना है क्योंकि हम बना रहे हैं अब इसका डोसा। तो डोसा बनाने के लिए बैटर को थोड़ा सा पतला कर लीजिए और इसे हल्के हाथों से फैला लीजिए। और दोस्तों इसके ऊपर डालेंगे अब हम थोड़ा सा शेजवान चटनी और बटर। दोस्तों ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल हैं, आप अगर नहीं डालना चाहते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। और थोड़ा सा तेल डालकर इस डोसे को आप पकाइए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए शेजवान चटनी डालने से ना ये बहुत चटपटा बनता है। और इसके ऊपर मैंने फिर से वही सब्जियाँ डाली है जो हमने पहले नाश्ते में डाली थी, जिसमें प्याज है, शिमला मिर्च है, स्वीट कॉर्न है, हरी शिमला मिर्च, धनिया, हरी मिर्च, ये सारी चीज़ें डाली है। और देखिए इसे हम पका रहे हैं प्रेस करके ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए, मतलब अच्छे से थोड़ी थोड़ी ये पक जाए, सॉफ्ट हो जाए। और दोस्तों ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए ये ऊपर से पक चुका है, मतलब इसे अब हमें फोल्ड करना है। तो दूसरी साइड आप देख सकते हैं कितना शाइनी, कितना मज़ेदार और ये करारा भी बनता है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। अब इसे हमें एक प्लेट में निकाल लेना है और इसके साथ आपको जो चटनी खानी हो आप खा सकते हैं। मैंने 3 तरीके की बनाई है। और ये देखिए दोस्तों दूसरा वाला डोसा भी मैंने रेडी कर लिया है जो कि बहुत ही क्रिस्पी, करारा और टेस्टी है। तो दोस्तों ये दोनों में से कौन सा नाश्ता आपको ज़्यादा पसंद आया मुझे ज़रूर बताइएगा, बनाइएगा ज़रूर, आपको बहुत पसंद आएगा क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है।
रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे Nilu's kitchen channel को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि हम रोज़ ऐसी ही नई नई रेसिपीज़ लेकर आते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।